Good morning student class six subject science lesson number पाँच, पदार्थों का पृथक्करण। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि पृथक्करण क्या होता है। किन्हीं दो चीज़ों को जो आपस में मिली हो, अगर अपने उनको अलग अलग करते हैं तो उनको पृथक्करण कहा जाता है। जैसे कि दूध के ऊपर से मलाई को हटाना चावल में से कंकड़ को अलग करना, इस तरह मतलब दो जो आपस में मिली हुई चीज़ें उनको अलग करना पृथक्करण कहलाता है। ये पृथक्करण करने की कई कारण भी हैं और उनकी कई विधियाँ भी हैं। अब पहले, सबसे पहले है कि पृथक्करण किन किन चीज़ों का किया जाता है, जो पृथक्करण प्रक्रम क्या क्या होते हैं। जैसे चावलों से पत्थरों को पृथक करना, ये भी पृथक्करण का प्रकरण है। मक्खन प्राप्त करने के लिए दूध का मंथन करना, ये भी एक पृथक्करण की विधि है। और चाय की पत्तियों को अलग करना, वो भी पृथक्करण की विधि। अब इसके आगे है कि इसका उद्देश्य क्या क्या होते हैं। अपने क्या करते हैं, दो भिन्न भिन्न परंतु उपयोगी पदार्थों को पृथक करना, जैसे कि दूध से मक्खन को प्राप्त करना। अब दूध भी अपने लिए उपयोगी था और मक्खन भी अपने लिए क्या होता है, उपयोगी होता है, मतलब दो उपयोगी वस्तुओं को पृथक करना। दूसरा है अनुपयोगी अवयवों को दूर करना, जैसे कि चावलों में से अशुद्धियों को या कंकड़ पत्थरों को हटाना, वो क्या होता है, अनुपयोगी तत्वों को अपने क्या कर देते हैं, उनमें से अलग कर देते हैं, या हानिकारक जो पदार्थ होते हैं उनको अलग करना, ये भी पृथक्करण का एक उद्देश्य हो सकता है। अब आगे है पृथक्करण, पृथक अवयवों को हम क्या करते हैं, हम ठोस अवयवों को फेंक देते हैं, जैसे कंकड़ पत्थर या जो भी चीजें अपने को मिलती हैं वो अपने क्या करते हैं, उनको फेंक देते हैं। जो भी उनमें से अशुद्धियां निकलती हैं उनको भी अपने फेंक देते हैं। और हम कई बार क्या होता है, हम दोनों अवयवों का उपयोग कर लेते हैं, जैसे कि अपने दूध का मंथन करते हैं, उसके बाद जो छाछ और मक्खन दोनों चीजें अपने को प्राप्त होती है, अपने क्या करते हैं, उन दोनों चीजों का ही उपयोग कर लेते हैं। लेकिन जो चावल के बाद अपने को कंकड़ पत्थर प्राप्त होते हैं, अपने उनका उपयोग नहीं कर सकते। अब आगे है कि पृथक्करण की अलग अलग विधियां। सबसे पहले क्या है, हस्तचयन। हस्तचयन का मतलब होता है हाथों से चुनकर अलग करना। इस तरह की उपयोग विधियों का उपयोग गेहूं, चावल और दालों के कुछ बड़े बड़े मिट्टी के कणों या पत्थर या भूसे को अलग कर या कराया जा सकता है। इसका, इससे क्या होता है, जो अशुद्धियां होती हैं वो ज्यादा नहीं होती, और इस स्थिति में क्या होता है कि वो सुविधाजनक क्या करती हैं, किसी बड़े बर्तन में उनको डाल के और हाथों से चुनकर उनको अलग कर देते हैं। नेक्स्ट विधि आती है थ्रेसिंग विधि। थ्रेसिंग विधि क्या होता है, जब अपने खेतों या खलिहानों में से गेहूं या चावल को प्राप्त करते हैं तो उनकी जो सूखी डंडियां होती हैं या सूखे पौधे जो उनके साथ होते हैं उनको क्या करना होता है, अलग करने के लिए पहले उनको धूप में सुखाया जाता है। प्रत्येक सूखे पौधे की डंडी पर अनकण लगे होते हैं और खेतों में रखे सैकड़ों गटरों में लगे अनकणों की संख्या की कल्पना की जाती है। किसान जो इन अनकणों को क्या होता है, अपने हाथों से तोड़कर अलग नहीं कर सकता, इसलिए वो क्या करता है, कि पहले तो इनको धूप में सुखाता है, उसके बाद क्या करता है, इनको किसी बड़े सारे पत्थर पे पीट कर इनको क्या करता है, अन्न के दानों को अलग कर लेता है और उन डंडियों को अलग कर देता है। पहले तो ये काम भी हाथों के द्वारा ही किसान इस तरह से करता था, लेकिन अब इसके लिए क्या है, थ्रेसिंग मशीनें भी आ गई हैं और कंपाइन द्वारा या अन्य थ्रेसिंग मशीनों के द्वारा इनका, इनको अलग किया जा सकता है। उसके बाद है निश, निष्पावन। इस तरह का ये विधि किन में उपयोग की जाती है, जो सूखे रेत अथवा लकड़ी के बुरादे या सूखी पत्तियाँ होती हैं, इस तरह के मिश्रण को अलग करने के लिए। इसमें क्या करते हैं कि हवा की दिशा में थोड़ी ऊंचाई पर खड़े होकर उनको नीचे गिराया जाता है कणों को, और जो हवा होती है वो जो उनमें धूल के कण होते हैं या सूखी पत्तियाँ होती हैं उनको अपने साथ उड़ाकर ले जाती है, और जो कण होते हैं वो अपने पास नीचे बच जाते हैं। जैसे अपने घरों में गेहूँ वगैरह को छांटते हैं तो इस विधि के द्वारा किया जाता है। इसमें क्या होता है कि निष्कासन का उपयोग पवनों तथा वायु के झोंकों द्वारा मिश्रण से भारी अथवा हल्के अवयवों को पृथक किया जाता है। जो हवा की दिशा में होते हैं हल्के कण उस तरफ चले जाते हैं, जो भारी होते हैं वो इस तरफ गिर जाते हैं हवा की ऑपोजिट दिशा में। ये थी निष्कासन विधि। अब आगे है चालन, या इसको छालन विधि भी कहा जाता है। जैसे अपने घरों में कोई भी व्यंजन बनाने से पहले आटे को छलनी से छानते हैं तो उसमें क्या होता है कि जो आटा होता है वो तो नीचे चला जाता है छलनी में छोटे छोटे छिद्रों से, लेकिन जो बड़ी बड़ी अशुद्धियाँ होती हैं वो क्या होती हैं, ऊपर ही रह जाती है छलनी में। इस तरह से क्या होता है कि अशुद्धियों को अलग किया जा सकता है। अब ये गेहूँ के अलावा जो छालन विधि का उपयोग होता है वो कंकड़ और पत्थरों में से रेत को अलग करने के लिए भी किया जा सकता है। इस तरह से वो बड़ी सारी छलनी में से क्या करते हैं, उनको छानते हैं। जो कंकड़ और पत्थर होते हैं वो ऊपर ही रह जाते हैं और जो साफ रेत होती है वो छलनी से नीचे चली जाती है। <coughs> नेक्स्ट आता है अवसादन, निस्तारण और निस्यंदन। कुछ पदार्थों को जब अपने जल में मिलाते हैं तो जो भारी पदार्थ होते हैं वो क्या होते हैं, जल में नीचे बैठ जाते हैं। अब आपने ये विधि भी देखी होगी, जब अपने घरों में चावल या दालों को बनाते हैं तो अपने क्या करते हैं, पहले चावल और दालों को पानी से धोया जाता है ताकि जो उनमें चिपकी हुई मिट्टी या अशुद्धियाँ होती हैं, वो क्या होती हैं, पानी के साथ पृथक हो जाती हैं। मतलब वो पानी के साथ अशुद्धियाँ दूर चली जाती हैं और जो दाल या चावल होते हैं वो क्या होते हैं, नीचे पैंदे में ही रह जाते हैं। तो अपने क्या करते हैं, टेढ़ा करते हैं और वो पानी को अशुद्धियों के साथ बाहर निकाल देते हैं और जो दाल होती है अपने पास साफ बच जाती है। अब इस तरह से जब अपने मिश्रण में जल मिलाने पर भारी अवयवों के नीचे तली में बैठ जाने के प्रक्रम को अवसादन कहा जाता है। इस विधि के द्वारा अपने क्या करते हैं, जैसे अपने चावल और दालों को धोते हैं तो वो चावल और दालों में से अशुद्धियों को अलग कर लिया जाता है और जो भारी पदार्थ होते हैं वो नीचे पैंदे में बैठ जाते हैं। तो अपने क्या करते हैं, अवसादी मिश्रण को बिना हिलाए जल को मिट्टी से उड़ेलने की प्रक्रिया को निस्तारण कहते हैं। जब अपने धोने के बाद बर्तन को टेढ़ा करके जो भारी पदार्थ होते हैं उनको छोड़ने के अलावा जो पानी से मिट्टी होती है उसको अलग कर देते हैं, उस विधि को निस्तारण विधि कहा जाता है। अब यहाँ तक जो लेसन था उसमें से पीछे आपको कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है कि हम किसी मिश्रण के विभिन्न अवयवों को पृथक करने की आवश्यकता क्यों होती है। तो अपने को क्यों आवश्यकता थी उसमें से, ये इसके तीन कारण दिए हुए हैं कि अपने पृथक करने की आवश्यकता क्यों होती है, क्या उद्देश्य है पृथक करने का। तो इन तीन में से आपने कोई दो इसमें से करने हैं। अब इसमें सेकंड क्वेश्चन है, निष्पासन विधि से क्या अभिप्राय है या क्यों उपयोग की जाती है। तो निष्पासन का उपयोग पवनों अथवा वायुओं के झोंकों द्वारा मिश्रण से भारी अथवा हल्के अवयवों को पृथक करने में किया जाता है। साधारणतः किसान इस विधि का उपयोग हल्के भूसे को भारी अन्य कणों से पृथक करने के लिए करते हैं। ये दूसरे क्वेश्चन का आंसर है। इसके अलावा पकाने से पहले दालों की किसी नमूने से आप भूसे और धूल के कण कैसे पृथक करते हैं। तो किसी भी दाल या चावल को बनाने से पहले अपने क्या करते हैं, उसको पानी से अच्छी तरह से धोया जाता है। जब इसमें जल में डालते हैं तो उसमें जो चिपकी हुई शुद्धियां होती हैं वो धूल के कण पानी के साथ क्या होते हैं, पृथक होकर जल में चले जाते हैं। तो ये इसके थर्ड क्वेश्चन का आंसर था, क्यों धोया जाता है, उनकी शुद्धियों को दूर करने के लिए। छालन विधि से क्या अभिप्राय है, यह कहाँ उपयोग होता है। छालन विधि का उपयोग गेहूं के आटे को छानने के लिए अपने घरों में प्रयोग करते हैं, जब अपने कोई भी व्यंजन बनाना होता है, या फिर क्या होता है, रेत में से कंकड़ पत्थरों को अलग करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। और इसे अभिप्राय क्या है कि किसी भी मिश्रण को छानकर अशुद्धियां तो ऊपर रह जाती हैं छलनी में और नीचे अपने को शुद्ध शुद्ध पदार्थ प्राप्त हो जाता है। इसी तरह से ये आगे जो रेगिस्तान दिए हुए हैं, वो है धान के दानों को डंडियों से पृथक करने की विधि कौन सी होती है? थ्रेसिंग विधि के द्वारा धान से डंडियों को अलग किया जाता है। जब अपने किसी कपड़े पर दूध को उड़ेलते हैं तो मलाई उस पर रह जाती है तो इस पृथक्करण की विधि को क्या कहते हैं? चालन विधि कहते हैं। जिस तरह से अपने छलनी से छानकर आटे और अशुद्धियों को अलग करते हैं, उसी प्रकार अगर अपने किसी कपड़े पे, किसी कपड़े पे दूध को अगर उड़ेलते हैं तो मलाई ऊपर रह जाती है तो इस विधि को चालन विधि कहा जाता है।